कल एक मूवी देखी, The Kashmir Files दरसल इसको मूवी ना कहकर इतिहास कहा जाए तो इसके लिए ज़्यादा उचित शब्द होगा जब मूवी देखकर मैं थीटर से बाहर आया तो प्रतेक दर्शक की इस प्रकार की गंबीर मुद्रा थी जिस प्रकार से जब हम किसी व्यक्ति का अंतिम संसकार करके आते हैं और सम्शान घाट से बाहर निकलते हैं तो जैसी मुद्रा और जैसे भाव उनके चहरों पर होते हैं इसी प्रकार के भाव उन सभी दर्शकों के चहरों पर थे कोई किसी से बात नहीं कर रहा था चुपचाप केवल नीचे की तरफ जा रहे थे थियेटर से बाहर जब मैं थियेटर में था उस दोरान भहुत बार ऐसा आफसर आया जब दर्शक रोने लग गए थे सो अबाविक है उन्होंने उस पीड़ा को महसूस किया होगा जिस नरक से वर्ष 1990 में वहां के कश्मीरी हिंदू बुझरे होंगे बहुत सारे तो मोत को प्राप्त हुए लेकिन उनके जो परिवार जन बच गए होंगे और उर जिनोंने उस नरक को भोगा होगा तो संबा होता है उस पीड़ा को उन दर्शकों ने महसूस किया होगा तब ही उनको पीड़ा हुई वो थियेटर के अंदर रोने लग गए और जब थियेटर से बाहर निकल रहे थे तो उस गंबीर मुद्रा में निकल रहे थे बिल्कुल शांत बिल्कुल चुपचाब आप ये सोच रहे होंगे सर पढ़ाते पढ़ाते आप किसी मूवी का प्रमोशन कैसे करने लगे तो दरसल ये मूवी नहीं है ये इतिहास है और मेरा तो काम है आपको इतिहास से आउगत कराना इसलिए मुझे लगा कि मेरा कर्तव है, मेरा दायत्व है कि मैं आपको प्रेरित करूँ कि आप जाएए स्वैम इस इतिहास को अपनी आँखों से देख कर आईए और नेकेवल हिंदू पक्ष से मैं अपने मुसलिम दर्शकों से भी कहूंगा बले ही मेरे विद्यार्थी हो, मेरे दर्शकों या मेरे मित्रों उनसे मैं कहूंगा कि आप स्वैम जाएए और सत्य या गलत को आप स्वैम तै करिए क्योंकि सही और गलत की निजी स्वार्थ के आदार पर अलग अलग परिवाशा है नहीं हो सकती सत्य और गलत सार्व भूमिक रूब से या तो सत्य होगा या गलत होगा आप स्वेम जाएंगे उनकी पीड़ा को महसूस करेंगे तो आप स्वेम ये तय कर सकते हैं कि आज भी भहत सारे कशमीरी हिंदु इसको कशमीरी हिंदु कहेंगे तो ज्यादा उचित है कश्मीरी पंडित की बजाए क्योंकि वापर केवल मारे गए थे जो पीडित हुए थे वो पंडित नहीं थे वो हिंदू थे तो आज भी बहुत सारे कश्मीरी हिंदू रिफ्यूजी कैंप में रह रहे हैं अपने घर से दूर इस उम्मीद में कि एक ना एक दिन वा पास हो अगर इस प्रकार का यह एक्जामपल हम इस्थापित करेंगे तो निश्चित रूप से एक नया सवेरा होगा एक सद्भा उत्पन होगा हमें जैहिंद